कोस्टन नमर 9 जो की एक्सरसाइज 9B का लास्ट कोस्टन होने जा रहा है एट अ कैम्प देर इनफ फूड फॉर 156 स्काउट्स फॉर 50 दे तो एक कैम्प में 156 स्काउट्स के लिए 15 दिन का भोजन प्रयाप्त है तो पूछा यह जा रहा है कि 29 और स्काउट्स आ जाते तो यह खाना 15 दिन के बजाए कितना दिन चलता चलिए बहुत आसान है टेंसन ने लेना है कितना तरीका हो सकता है कोश्टन मनाने का टेंसन नहीं लेना है पना देना है यह बात लिखते हैं देर इस इनफ यानि की प्रयाप्त फूट फॉर 156 स्काउट्स फॉर 15 देज सो हम निकालेंगे दियर इनफ फूट ओफ अगर एक स्काउट्स वता खूब दिन खाता खूब दिन खाता खाना 15 multiply 156 देज तक वह खाना चलता ठीक है अगर स्काउट्स कितने आ जाते हैं थर्टीन नाईन मूर 156 पलस थर्टीन नाईन यानिकी टोटल कितने स्काउट्स होगा है तो अब नंबर ऑफ इट्स काउट्स जो होगा है 195 हो गया है तो खाना क्या हो जाएगा जो ज्यादा दिन चल रहा था वह क्या हो गए कौम दिन चले गा या य는 खाना बट जाएगा टिवाइट उने 95 को है अब 15 के टेवल में थर्टीन टाइम सो थ्र्टीन के टेवल में या T w में यानि कि बारा दिन तक खाना चलेगा यह कॉंसेप्ट को आप समझ सकते हो बहुत अच्छे से इस चीज को समझेगा फिप्टीन मल्टिप्लाई एक इसकाउट्स भी हो सकते हैं वह कैसे हम बताएंगे टेंसन नहीं लेना है अगर इतना मल्टिप्लाई करने पर अगर इतना इसकाउट्स आ जाएंगे तो एक दिन में खाना को खा जाएंगे ठीक है जबकि जबकि एक इसकाउट्स होता तो इतना दिन खाना चलता तो दूनों कॉंसेप्ट को समझेए कुश्चन नमबर ए जो है अपना बन चुका है कुश्चन नमबर बी में हाव मेनी इसकाउट्स सुट गो कितने इसकाउट्स चले जाएंगे वह खाना 26 दिन में खपत हो इसमें हम डाल देते हैं इसकाउट्स नमबर एफ एसकाउट्स जगह कम है छोटा लेज़ आप लिखेगा नमबर एसकाउट्स नमबर एसकाउट्स लिख दीजिएगा और इसमें लिखेगा दे इसकाउट्स अगर 156 था तो खाना चल रहा था पंदरा दिन तक तो बोला 26 जिन तक खाना चलाना है तो कितना एसकाउट्स चाहिए नहीं पता है तो माल लिए एक्स अब इसको सिंप्लिफाइग करते हैं अगर हम लोग सामने साने मल्टिप्लाइग करेंगे 156 multiply 15 is equal to 26 multiply x this implies x is equal to 156 multiply 15 by 26 26 से कैंसिल हो जागा यह सिक्स टाइम में और 15 का 90 तो क्या हो जागा 90 स्काउट्स हो जाएंगे कि 90 स्काउट्स है ठीक है